अर्जुन सिंह जी कैसे हो?
नमस्कार श्रवण जी। बस बढ़िया, स्वागत है आपका जेला में एक बार फिर से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
एक बार पहले भी मैं आपके यहाँ आके गया था और साल भर करीब हो गया मेरे ख्याल से जब आपने वो चेतक घोड़ा लिया ही था।
हाँ जी सर। अब साल भर करीब हो गया सर। हाँ, तब मैं नया नया घोड़ा लाइन में आया था सर।
और हाँ आप भी बिगिनर्स ही हो अभी करीबन ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है आपको।
जी बिल्कुल।
हाँ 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 हाँ। तो अर्जुन सिंह जी मैं जानता हूँ आपको फिर भी आपका एक बार फार्म का नाम क्या रखा हुआ है आपने?
श्रवण जी मेरा नाम अर्जुन सिंह है और मेरे फार्म का नाम है चन्द्रावल बाग अस्वशाला।
हाँ हाँ। चन्द्रावल बाग अश्वशाला।
जी, ये अपना जेला गांव पड़ता है हमारा सिरोही डिस्ट्रिक्ट में, कालंद्री से जसवंतपुरा रोड पे अपना गांव आता है सर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। ओके ओके। आपके इस एरिया की अगर बात करें तो काफ़ी घोड़े हैं इस एरिया में।
हाँ सर, अच्छे अच्छे घोड़े हैं हमारे यहाँ पे।
अ, कालंद्री में एक बड़ा फार्म भी है उनका
जी, स्वरूप सिंह जी का।
स्वरूप सिंह जी का और रोबिन स्टार आपके इधर ही है वो घोड़ा।
जी। हाँ, रोबिन स्टार है उनके पास में, एकलिंग बख्श है, अभी एक और नया लाया है राजकमल है।
हाँ हाँ बहुत अच्छा घोड़ा है वो तो और रिजल्ट भी अच्छे आ रहे हैं।
हाँ जी। बढ़िया घोड़ा है सर।
हम्म हम्म। तो अर्जुन सिंह जी आपको तो मेरे ख्याल से अभी आप बिगिनर ही हो एक डेढ़ साल ही हुआ आपको।
हाँ, बस एक डेढ़ साल हुआ है सर, सीख रहे हैं।
हाँ अभी सीख रहे हो तो आपको क्या अ, सीखने को मिला डेढ़ सालों में क्या क्या आपके परिवर्तन आया या क्या कुछ अ, नया आया आपके जीवन में इसमें?
जी। अ, नया तो सर ये है कि अ, इस लाइन में आने के बाद में सबसे जो अहम बात है वो तो एक पहचान मिली है, नाम मिला है, लोकल जो फेम मिला है वो इन घोड़ों की वजह से मिला है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। मतलब जब से आप अ, मतलब ये जब से आप घोड़ा लाइन में आए हो तो मतलब घोड़ों ने अ, पहचान दिलाई नाम किया पहचान दिलाई है।
जी। घोड़े ने काफ़ी अच्छा नाम किया सर। जी, पहचान दिलाई है।
हम्म हम्म। तो अर्जुन सिंह जी अभी कितने घोड़े घोड़ी रखे हुए हैं अपने फार्म पे?
अभी अपने पास में दो स्टेलियन है श्रवण जी, और दो मेयर है, एक बच्ची है और एक कॉल्ट अभी और तैयार कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। ओके ओके ओके।
जी।
तो पहले तो आपको सबसे पहले तो बधाई हो कि आपने एक बहुत ही अ, शानदार जो घोड़ा है लिया है तूफान का डायरेक्ट और मदेरणा काफ़ी अच्छा घोड़ा है काफ़ी अच्छी ब्रीडिंग भी हुई है इसकी।
जी, धन्यवाद श्रवण जी। जी।
और पहले ये नागौर में था ल- सुनील भाई के पास में अ, वहाँ पे भी अच्छी ब्रीडिंग हुई है उनके घर में भी मेरे ख्याल से एक आध कोई बच्चे होंगे उनके पास में।
जी। हाँ, उनके पास में दो घोड़ियाँ हैं और मैंने ये घोड़ा लिया था, मेरे मित्र है सुभाष जी बिश्नोई लूनी में, उनके वहाँ से लिया था घोड़ा।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा ओके ओके। अच्छा उनके वहाँ गया था क्या पहले ये?
हाँ, घोड़ा एक्चुअली उनके वहाँ आ गया था पुष्कर के बाद में, और मैं गया था घूमते घूमते उधर, तो उनके पास में एक्चुअली सुभाष जी के पास में दो घोड़ियाँ भी है इसकी, मदेरणा की, अच्छी हाइट की 63 की घोड़ी है।
ओके ओके ओके। हम्म हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
तो पूछा, बातचीत हुई तो बोला ये इसका रिज़ल्ट है।
अच्छा।
तो रिज़ल्ट देख के घोड़ा भी पसंद आ गया, प्योर आपका मारवाड़ी कैरेक्टर्स हैं इसके अंदर, तो फिर घोड़ा
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अर्जुन सिंह जी जैसे आपके पास तो पहले से ही एक घोड़ा है चेतक करके, वो भी फेमस घोड़ा है और मैंने भी उसके भी काफ़ी जो वीडियोस बनाए हैं और उसके भी रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं।
जी। जी। बढ़िया रिजल्ट्स है।
लेकिन फिर भी एक आप और लेके आए हो तो इसमें अ, क्या देखा आपने इस घोड़े में?
सर इस घोड़े में देखने जाएँ तो एक तो आज मार्केट में देखने जाएंगे तो इतने पुराने घोड़े बहुत कम हैं और पुरानी जो प्योरिटी है जिसको प्योर मारवाड़ी बोलते हैं, क्योंकि जितने भी बड़े ब्रीडर्स हैं आप उनसे पूछेंगे तो मारवाड़ी घोड़े की एवरेज हाइट साठ से बासठ के बीच में बताई जाती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आ, कान कनौती वगैरह सुंदर घोड़ा है, बाल भंवरी का एकदम साफ है, देवमन है, बढ़िया पचकल्याण घोड़ा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद में लगा कि नहीं, एक अच्छा पुरानी ब्रीड का अपने पास में एक पुराना घोड़ा होना चाहिए जो अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस कर सके।
होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल। तो कुल मिला के इस घोड़े में लेने का यही कारण रहा आपका कि इसमें प्योरिटी।
तो उस पर्पज़ से अपने एक प्योरिटी है और अपने होम ब्रीड तैयार करनी है सर।
हाँ बिल्कुल सही है, ये बात भी सही है।
जी, उस चीज़ जी।
मतलब आपके होम ब्रीड भी तैयार करनी है, घोड़ा प्योरिटी और पुराना ओल्ड घोड़ा हो गया और लाइन का तूफान का डायरेक्ट हो गया।
ओल्ड घोड़ा है, लाइन तूफान डायरेक्ट का है और डीएनए रजिस्टर्ड है घोड़ा।
हम्म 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 हम्म। अच्छा डीएनए भी रजिस्टर्ड है ये ना?
जी जी।
ओके। अच्छा ये घोड़ा जो आपने लिया है मदेरणा, ये भी कहीं कहीं शो में लगा हुआ है या पहले से कोई चैंपियन है ये?
सो शो का मुझे आइडिया नहीं है, मुझे जहाँ तक ये पता है कि आ, ये एक बार तिलवाड़ा में जब अदंत में था या दो दांत में था तब लगा था first time.
Okay okay okay.
उसके बाद में ये घोड़ा कहीं शो में नहीं लगा सर।
अच्छा शो में नहीं लगे है ना?
नहीं सर।
Okay okay. हम्म, तो कुल मिला के प्योरिटी पे गए आप और प्योरिटी के हिसाब से ये घोड़ा है जो आप लेके आए हो।
जी बिल्कुल सर, प्योरिटी के हिसाब से अपन ने लिया है। जी।
तो नाम तो इसका हो गया मदेरणा और साइड इसका हो गया तूफान।
जी। सारा हो गया तूफान।
इसकी डैम के बारे में पता है आपको?
इसकी डैम सर कोई पुरानी छबीली ओद की घोड़ी बताते हैं, लेकिन वो कंफर्म नहीं है सर मुझे।
अच्छा कंफर्म नहीं हो है ना?
जी, क्योंकि 18-19 साल का घोड़ा है उस टाइम में। आज लाइन का क्रेज़ देखें तो पिछले 5-6 सालों से चल रहा है, इससे पहले लाइन का इतना घोड़ा वो क्रेज़ था नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहले रिजल्ट पे जाते थे और अच्छा घोड़ा देख के और घोड़े खुलवा देते थे, तो उस वजह से इसका डैम का पता मतलब श्योर कंफर्म नहीं कह सकते अपन, लेकिन
हम्म हम्म। बिल्कुल सही है। कंफर्म पता नहीं है मतलब। चलो कोई नहीं, फिर भी देखो एक मजबूत पेडिग्री का घोड़ा आप जो लेकर आए हो मदेरणा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा इसकी हाइट की अगर बात करें तो कितनी हाइट है अर्जुन जी?
ये बासठ के आसपास है सर।
बासठ के आसपास ही है ना?
जी।
और मार्किंग में क्या है इसकी?
मार्किंग में पचकल्याण है सर, चारों पैर है और पूरा पट्टा है।
पूरा पचकल्याण। Okay okay okay.
जी।
तो हाइट तो इसकी इकसठ बासठ बासठ के करीब है ना?
बासठ, सिक्सटी टू। जी जी।
बासठ सिक्सटी टू है। Okay okay. अच्छा इसके रिजल्ट तो आपके यहाँ पे कितना टाइम हुआ इसको लाए हुए?
मेरे यहाँ पे लाए हुए सर अभी डेढ़ महीना हुआ है।
अच्छा डेढ़ महीना हुआ है।
जी।
ओके यहाँ पे हुई इसकी मतलब ब्रीडिंग हो रही है इससे?
यहाँ पे ब्रीडिंग हुई है, तीन मेयर कवर हुई है यहाँ आने के बाद में।
अच्छा अभी डेढ़ महीने में तीन में मेयर कवर करवाई है आपने।
जी। तीन मेयर कवर कराई है।
Okay okay.
जी।
चलो बढ़िया बात है फिर तो एक अच्छा घोड़ा आपने लिया है और तीन चार घोड़ियों पे भी आपने इसको जो खोला है कुल मिला के अच्छी शुरुआत के साथ आपके पास घोड़ा आया है।
जी। हाँ, बस रेवंत जी की ही कृपा है सर।
हाँ। अच्छा आप अभी शो शो में जाते हो क्या? आप जाते हो शायद शो में तो?
शो में तो सर जाते हैं।
जाते हो? कैसा रिस्पॉन्स मिलता है आपको शो का इनका?
जी। शो का रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है, लेकिन अब वो जो कहते हैं ना सर कि अ, हर शो में एक जैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है।
बिल्कुल बिल्कुल बात सही है आपकी।
कहीं-कहीं वो कुछ ऊपर नीचे हो।
मैं तो रिसेंटली में भी अभी जसरा शो जाके आया हूँ और बहुत बड़ा एक शो देखने को मिला है अर्जुन सिंह जी और लोगों में बड़ी उत्साह है उस शो से उस शो को लेकर।
जी। जी। नहीं सर, जसरा अ, पिछले साल मैं भी गया था, इस बार अनफॉर्चुनेटली नहीं।
हम्म हम्म। पिछली बार आप भी घोड़ा लेके गए थे ना वहाँ?
पिछली बार मैं घोड़ा लेके गया था अपना चेतक, उस समय चैंपियन रहा था पिछली बार जसरा में।
अच्छा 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 चलो।
जी, फर्स्ट पोजीशन था Stallion कैटेगरी में।
ओके ओके ओके।
और जसरा में अच्छे घोड़े आते हैं सर। और जसरा शो की सबसे बढ़िया खासियत है वहाँ पे जो जजिंग रहती है वो एकदम निष्पक्ष है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। निष्पक्ष जजिंग रहती है वहाँ।
बिल्कुल सर।
अब की बार भी बहुत अच्छी एंट्री हुई थी वहाँ पे यार कहाँ एटी?
बढ़िया सर, 45-50 घोड़े।
हाँ मतलब मिल्क फ़िल्म में एटी एट थी तो बहुत बड़ा रिकॉर्ड है ये मान लो कोई भी शो में ऐसा इतने एनिमल नहीं आते इतने एनिमल नहीं आते।
जी। किसी भी शो में सर इतने जान नहीं आते हैं सर। जी।
हम्म हम्म। चलो अच्छी बात।
क्योंकि लोगों को सर भरोसा है उस शो पे कि वहाँ पे जजिंग जो है वो फेयर होती है, इसलिए लोग जानवर लेके आते हैं वहाँ पे सर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सही है सही है सही हम्म हम्म। चलो बधाई हो आपको एक घोड़ा आपने नया परचेस किया है। अच्छा इसकी stud service के लिए ओपन कर रखा है इसको?
धन्यवाद सर। हाँ सर, लेकिन ओपन है, लेकिन इसको बहुत लिमिटेड अपन कवरिंग दे रहे हैं अपने।
अच्छा लिमिटेड घोड़ियों पे ही।
हाँ, लिमिटेड घोड़ियों पे, महीने 2 से 3 घोड़ियों पे ही खोलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं कर रहे हैं सर कवरिंग।
ओके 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 ओके।
और फीस सर अपन ने इक्यावन हज़ार रुपये फीस रखी हुई है मदेरणा की।
अच्छा पीस वीस क्या रखी हुई है इसकी आपने? मदेरणा की। ओके और अपना अपने पास जो
और स्टेबल फैसिलिटी भी अवेलेबल है, अगर कोई घोड़ी कंफर्म करवा के ले जाना चाहता है तो मेडिकल फैसिलिटी भी अवेलेबल है, यहाँ पे डॉक्टर्स भी कंटिन्यूस विजिट करते हैं।
अच्छा हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और स्टेबल फैसिलिटी भी है, आपको कंफर्म करवा के घोड़ी अपन देते हैं।
कंफर्म करा के आप ले जा सकता है कोई भी बंदा ले जा सकता है।
जी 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 जी।
अच्छा अर्जुन सिंह जी एक तो आपने ये घोड़ा अभी नया नया लिया है।
जी।
एक बच्चा आपके पास में और बढ़िया तैयार हो रहा है ये बहुत मुझे बहुत खूबसूरत लगा वो बच्चा और अच्छे मार्किंग है इसके एक सिंगल ब्लेज ही है इसके पचकल्याण है।
हाँ सर, वो अपना होम ब्रीड बच्चा है। जी। जी। हाँ, सिंगल ब्लेज है और सर चारों पैर है जो वो बूट कट है, थोड़े से हल्के हल्के से वाइट है।
अच्छा हल्के हल्के से वाइट है ना?
जी।
अच्छा, मतलब ये भी मुझे तो बहुत खूब खूबसूरत लगा।
ये भी पचकल्याण में आता है सर।
ये होम ब्रीड ही है क्या आपकी?
ये होम ब्रीड है सर, मैंने घोड़ी ली थी अपने पास में, चैल सिंह जी बाबा तवरी के पास है, और वो साथ में ही था।
ओके।
एक्चुअली इस लाइन में मेरे को शौक लगाने वाला ये बच्चा ही है।
अच्छा यही बच्चा है क्या?
जी, ये 2 दिन का बच्चा मैंने देखा था और ये बच्चा देखने के बाद में एकदम दिमाग में आया कि यार नहीं, एक घोड़ी और बच्चा अपने घर पे भी होना चाहिए।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
तो शौक तो लगा था घोड़ी का, फिर इस बच्चे को देखा, बस वो शौक कन्वर्ट हो गया और आ, फॉर्चुनेटली आपके यूट्यूब चैनल के माध्यम से मेरे को चेतक मिल गया तो पहली परचेज फिर अपनी चेतक हो गई।
हम्म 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 हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ, पहला घोड़ा आपने चेतक लिया था और पर शौक है जो आपने इस बच्चे ने लगाया है।
जी। नहीं, शौक इस बच्चे को देख के लगा सर।
मतलब गुरु हो गया आपका।
गुरु हो गया और इसीलिए नाम भी अपन ने गुरु रखा है इसका।
अच्छा इसका नाम भी गुरु रखा है।
जी।
क्या बात है यार हाँ। हम्म, नाम भी आपने गुरु रख दिया इसका। कितनी उम्र का है अभी ये बच्चा?
जी जी जी। ये सर सत्रह महीने का हुआ है।
सत्रह महीने का।
जी।
सत्रह महीने में ठीक है यार ग्रोथ ग्रोथ तो।
हाँ अच्छी सर फिफ्टी एट फिफ्टी नाइन की हाइट है सर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
अच्छा कौन से घोड़े का है ये?
ये सर अपने दिलबाग का पोता है अ, अ, अपना दूधवा में मोर मुकुट घोड़ा है पूनम सिंह जी के पास में।
अच्छा दूधवा में? दूधवा में?
जी।
मोर मुकुट।
जी।
ओके ओके ओके।
जी।
उसका बेटा हो गया ये।
उसका बच्चा ये।
और उसका किसका पता बता रहे हो?
दिलबाग।
दिलबाग रनिया उसका?
जी जी।
ओके।
जी।
अच्छा इसकी डैम साइड से क्या है डिटेल?
डैम साइड से सर अपने पास में ही घोड़ी खड़ी है काजल घोड़ी है।
Okay okay.
आ, ये कानीवाड़ा रावले ओध की घोड़ी है।
अच्छा कानीवाड़ा रावला।
और कानीवाड़ा रावला पुराना मतलब आप चौहान वंश के साथ में इतिहास जुड़ा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म।
राव लाखन सिंह जी के टाइम से वहाँ पे घोड़ियाँ हैं।
अच्छा अच्छा।
तो वो घो, उन घोड़ियों की ओध में से एक है पुरानी ओध की घोड़ी है।
मतलब कुल मिला के ओल्ड घोड़ी है और
ओल्ड घोड़ी है सर घोड़ी का एक बहुत अच्छा कैरेक्टर है।
हम्म हम्म हम्म।
एकदम स्वामी भक्त घोड़ी है चेतक की तरह।
अच्छा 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 अच्छा।
महाराणा प्रताप के चेतक की तरह। कई बार क्या होता है कि रात में मैं भी फार्म पे आ, सो जाता हूँ गर्मियों में और घोड़ी खुली घूमती है पूरे ग्राउंड में।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
जिस तरह एक पहरेदार चौकीदारी करता है वैसे किसी अननोन आदमी को स्टेबल में नहीं अंदर नहीं आने देती है।
अंदर नहीं आने देते। ऐसी घोड़ी है मतलब।
बिल्कुल सर।
हम्म हम्म हम्म। चलो अच्छी अच्छा बच्चा आपके यहाँ पे एक तैयार हो रहा है होम ब्रीड ही और कलर भी इसका यूनिक है अच्छा ही कलर है।
जी। हाँ बढ़िया महुआ कलर है अच्छा।
बढ़िया कलर है मोवा कलर है और कान वान एक नंबर कान है साहब।
जी जी जी। जी।
चलिए ठीक है अर्जुन सिंह जी बहुत अच्छा है आपके पास में स्टेलियन है मदेरणा आप लिया है नया एक चेतक है और एक बच्चा और आप तैयार कर रहे हो गुरु गुरु।
जी सर। बिल्कुल सर। एक बच्चा और तैयार कर रहे हैं सर। जी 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 जी।
ठीक है साहब धन्यवाद।
ठीक है sir.
Okay.
Thank you sir.